आज के इस वीडियो हम आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने IQZ9 Android में आप अपने मुवाइल फून की स्लो इंटरनेट की प्रॉलम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो हम आपको डीटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए आप वीडियो का में स्ट टाब करनें यहांपर आपको सबस dwarf systemasaki टाप करने इस वाले पर आपको सिस्टम आयोड नीचे आना है मुवाइल की नेटवक सेटिंग को उपन करने सबस्पर आपकोcha टाप करने चाप लिगन है आपको नीचे reset option show होता है इसे tap करना है आपका phone directly आपको setting मिलाएगा reset option की setting tap करेंगे तो अगले page में आपको reset wifi mobile and bluetooth पर tap करना है इसके अंदर आपको नीचे reset setting पर tap करना है अब यहाँ पर आपको अपने phone का screen lock enter करना है अब आपको right की लिख करना है आपको next page में नीचे reset setting पर दुबारा tap करना है आपको नीचे लिखा हुआ आजाता है थोड़ी देर में network setting have been reset इस तरह की से phone की network setting को एक बार reset कर देना है अगला का में यह करना है मुवाइल फोन का software आपको चेक करना है कि update है या नहीं है पहले phone का internet आपको चालू रखना है इसके बाद phone का setting page उपन करना है सबसे उपर आपको इस search icon पर tap करना है यहाँ पर सबसे उपर सर्च बार में system update आपको लिखना है अगले page में सबसे नीचे erase all data पर tap करना है इस सबसे आपको फोन जब रिसेट हो जाएगा और आपकी slow internet की problem solve हो जाएगी लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात यह ध्यान रखने है आपके phone में जितना भी data सारा data आप किसी भी दूसरे phone में transfer कर लिजे या आप अपने phone के data का backup ले लिजे दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रखना है यह दो काम आपको पहले करना है उसके बात phone को reset करना है ठीक है तो मेरे बता है इस सारे process आपको यूज़ करने से आपकी problem solve हो जाएगी ठीक है डो जाएगी